ओके जी, इनइक्वालिटीज हम लोग पढ़ रहे हैं। They say that by sharing the unwanted regions of the grid, draw and label the region R which satisfies the following three inequalities. Uh, so तीन इनइक्वालिटीज जो हैं हम लोगों ने लगानी है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इनइक्वालिटीज को देख लें। Look at that. Okay, ये एक होगी inequality number one, this is inequality number one, and इसके लिए हम लोग लगाएंगे स्ट्रेट लाइन। ओके, ये ऑलरेडी हम डिबेट कर रहे हैं आजकल इसी पे। ये हो गई जी इनइक्वालिटी नंबर टू, सो इसके लिए लगेगी dotted line, dotted line, dotted line, ठीक है जी। और ये हो गई जी इनइक्वालिटी नंबर थ्री, और इसके लिए भी लगेगी straight line. Right Maroof, do you get this? ये ऑलरेडी उस दिन हम लोग एक्सप्लेन कर चुके हैं आपको। आपको आ रहा है कि नहीं? अगर नहीं आ रहा तो मुझे बताओ मारूफ, जल्दी चैट पे ही बता दो, hurry up. Okay so okay जी, पहली लाइन लगानी है y is less than two, तो y is less than two मतलब y is equals to two line लगानी है। सबसे पहले स्ट्रेट लाइन लगानी है रबाब, and that this is the line. Okay, agree? पहले लाइन ही लगाते हैं, फिर लेस को देखेंगे बाद में, ठीक है। So now they say that, uh, uh, they say that, uh, x is less than three, so x is less than three. अब मैं दूसरे कलर से लाइन लगा रहा हूँ, please pay attention, x is less than three, तो आपने पेपर में भी पूरे ग्रिड पे लाइन लगानी है, ठीक है, जितना ग्रिड हो पेपर में। X is less than three, तो हमारी x is equal to three पे हमने लाइन लगा दी, क्योंकि name of this line is x is equal to three and this is y is equal to two. ठीक हो गया बेटा। तीसरी लाइन लगाने का तरीका ये कहता है कि y is less than, uh, और इक्वल, लेस देन और equals to x plus four. तो इस लाइन को लगाने का तरीका ये है कि आपने टेबल बनाना है, ठीक है बेटा, आपने लिख देना है y is equals to x plus four. So Arbab, ऊपर x नीचे y, लाइन लगाने के लिए आपको दो पॉइंट चाहिए।
जी सर।
अगर मैं x को जीरो पुट करूं तो y क्या आएगा?
बाय फोर आएगा।
वेरी गुड। और अगर x को वन पुट करें तो y क्या आएगा?
बाय एट आएगा।
नहीं यार, one plus four is five,
five.
ठीक है। x की जगह पे आपने वन पुट करना है ना ऊपर इक्वेशन में, तो अब यही दो पॉइंट्स के जरिए हम लोगों ने लाइन लगानी है। X is zero and y is four, so x is zero and y is four, this is the point, agree? And x is one and y is five, x is one and y is five, ये हो गया जी, x is one and y is five, agree? Arbab मारो, do you get this? इन दो पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए बेटा मैं एक लाइन लगा दूंगा और फिर हम लोग इनइक्वालिटीज को डिस्कस करेंगे उसके बाद, क्योंकि इनइक्वालिटीज के लिए हमारे पास पहले लाइंस होनी चाहिए। मारो साथ साथ आप मेरे साथ चार्ट में इंटरेक्ट करो।
ठीक है? सो ये थोड़ा सा जूम इन मैं कर रहा हूँ। आपने पेपर में भी पूरे ग्रिड पे लाइन लगानी है, ठीक है? तो दो पॉइंट्स हैं तो ये दो पॉइंट्स के ऊपर हम लोग रख लेंगे रूलर और ऐसे रखना है रूलर के इन दोनों पॉइंट्स को टच करे रूलर ठीक है जी? चलें जी, ये मेरे मुताबिक ये लाइन जो है ना, ये इधर लगनी चाहिए और मैं इस लाइन को लगा रहा हूँ ऐसे। एक मिनट। सो अभी हम लोग लगाएँगे एक लाइन। आपने पेपर में भी बेटा ऐसी ही लाइन लगानी है, ठीक है? पूरे ग्रिड पे लाइन लगानी है, कोई जगह ग्रिड की खाली नहीं छोड़नी, ठीक है बेटा? ओके, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल देखते हैं what is wanted reason. तो वांटेड रीजन के अलावा हमें सारा शेड करना है because they they say that by shading unwanted region. So पहले देखते हैं कि अनवांटेड रीजन कौन सा है, वहाँ पे हम क्रॉस लगाएँगे, ठीक है बेटा? Clear? They say that y is less than two, y is less than two, तो y जो है वो टू से नीचे है, तो ऊपर वाला सारा रीजन अनवांटेड हो गया। एग्री और not? Yes और no? Agree? Very good. Arbab do get this?
Ji sir.
बेटा जरा गौर करो, ये जी जी ना बोलो मुझे फजूल का। अच्छा, y is less than two मतलब इस ब्लू लाइन से नीचे है, ठीक है, वो आपका वांटेड रीजन है, तो ऊपर वाला अनवांटेड हुआ। That is the reason मैंने ऊपर चार हिस्से बनते थे, मैंने चारों पे क्रॉस लगा दिया, यहाँ पे भी क्रॉस लगा दी। एग्री? Get it? Okay जी। अब ये कह रहा है कि x is less than three, तो ग्रेटर देन थ्री वाले ये दो पोर्शंस हैं, इसको भी क्रॉस लगा दी। ऊपर ऑलरेडी एक क्रॉस लगा हुआ है, दोबारा क्रॉस लगाने का फायदा नहीं है। Agree? Is it clear Maroof? Because x is x can't be greater than three because x is less than three, तो लेस देन थ्री मतलब कि ये वाला जो है ये हमारा वांटेड रीजन है, तो इसलिए मैंने उस साइड के ऊपर जो है ना वो मैंने क्रॉस लगा दिया है। ये समझ आ गई जी? दोनों को समझ आ गई? अरबाब समझ आई है बेटा? Now they say that y is less than x plus 4, less than or equals to, तो less than इस लाइन से नीचे होगा कि ऊपर होगा बेटा?
नीचे होगा।
ओके जी, इस लाइन से नीचे होगा, वो हमारा रिक्वायर्ड रीजन है, तो अनवांटेड हमारा ये ऊपर वाला है, क्रॉस लगा दिया। एग्री? एग्री? सो अब आपने जो अनवांटेड रीजन को शेड करना है, तो अनवांटेड रीजन आपका कहाँ पे शेड होगा, आपको ये नजर आ रहा होगा, जहाँ पे क्रॉस नहीं है वहाँ पे आपको शेड, जहाँ पे क्रॉस है वहाँ पे आपको शेडिंग करनी है, क्योंकि अनवांटेड रीजन शेड करना है। ओके बेटा, समझ आ गई आपको? तो जहाँ पर क्रॉस है वहाँ पे आपने शेडिंग करनी है, because this is unwanted region. वो वांटेड को शेड करने को नहीं बोल रहे हैं, तो ये पेपर में भी आपने इसी तरह करना है, ठीक है। तो ये ऑलरेडी हमें इसको शेड करना है क्योंकि यहाँ पे क्रॉस लगे हुए हैं।
जी समझ आ गई बेटा आप लोगों को कि नहीं? और जो रीजन आपका रिक्वायर्ड रीजन है आपने इसको आर मेजर कर, आर मेंशन करना है, तो ये हमारा रिक्वायर्ड रीजन है। गेट इट बेटा, समझ आ गई? Is this clear? Can I proceed to another question?
Yes sir.
Okay that's good. चलें जी अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है। ओके जी वेरी गुड, बहुत अच्छा सवाल है ये। ये भी रिसेंट क्वेश्चन का ये कहता है by shading unwanted regions. Okay unwanted region को ही खाली शेड करना है। जरा देखें जरा, अब मैं डायरेक्ट शेड करूंगा। कहता है x, x is less than equals to 3, तो ग्रेटर देन 3 is my unwanted. Yes और नो? यस और नो?
Yes sir.
Okay जी, ये, ये हिस्सा तो डायग्राम से आउट हो गया। Okay now they say that x is greater than और इक्वल्स टू 2, तो मतलब लेस देन 2 जो है ये सारा आउट हो गया। एग्री? यस और नो? समझ आइए बेटा? अरबाब आपको समझ आ गई बेटा?
जी जी सर।
ओके जी, अब जरा देख लें जरा ये नीचे जो दो लाइनें लगी हैं, इस लाइन को देख लें जरा पहले। Y is less than, y is less than की जगह मैं इक्वल लगा रहा हूँ टू एक्स प्लस वन, और आपको मैंने बताया हुआ है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में कि 1 जो है ये c है और c होता है y intercept. देखिए दोनों में से ऐसी कौन सी लाइन है जो कि y axis से 1 से क्रॉस कर रही है, नजर आ रही है आपको ये लाइन, ये वाली? सो इस लाइन का नाम है y is equals to two x plus one. नजर आ गई बेटा आप लोगों को?
Yes sir.
अब ये कह रहा है कि y is less than equals to two x plus one, तो नीचे वाला हिस्सा हमारा रिक्वायर्ड रीजन है, ऊपर वाला जो है हमारा अनवांटेड है, तो इसको भी शेड कर देंगे। ठीक है बेटा, क्लियर हो गया? चलें जी अब जरा देखते हैं लास्ट वन। कहता है y is greater than और इक्वल्स टू फोर माइनस एक्स, तो बस ये लास्ट वाली लाइन है, तो मतलब ग्रेटर का मतलब है ऊ-, ऊपर वाला रीजन जो है ये हमारा रिक्वायर्ड है, तो ये वाला रीजन हो गया हमारा अनवांटेड रीजन। मारूफ समझ आ गई बेटा? पेपर में भी अगर ऐसी शेडिंग आपने कर दी ना तो आपने फिर रूलर रखना है और रूलर रख के आपने इसकी यहाँ पे सफाई करनी है। ठीक है, ग्रेड, ये ग्रेड की समझ आ गई बेटा मारूफ आपको कि नहीं? क्योंकि अभी आपके एग्जाम में लीनियर इनइक्वालिटीज आने वाला है। ठीक है, जहाँ पे जो क्वेश्चन हो वो उसी टाइम पूछ लिया करें ताकि आप लोगों के क्वेश्चन जो है ना वो ज्यादा कैरी ना हो। ठीक है जी, समझ आ गई बेटा अरबाब?
जी sir.
Okay good job. देखते हैं आगे कोई और क्वेश्चन है। ओके जी, ये देख लें जरा। अरबाब
जी।
बेटा, ये डॉटेड, ये इसमें कितनी लाइनें नजर आ रही हैं आपको?
थ्री वो है एक डॉट है।
Okay, three dotted, three straight lines है और एक डॉटेड लाइन है। एग्री?
जी।
अच्छा, ये कहता है कि one of these inequality is, one of these inequality is y is less than equals to x plus one. तो वन से कौन सी लाइन क्रॉस कर रही है y axis पे, नजर आ रही है आपको?
ये वो वाली फर्स्ट लाइन।
आर के बिल्कुल, हाँ जी, ये वाली, ये वाली लाइन है। एग्री?
जी।
और इसकी इक्वेशन हमें गिवन है, वो है y is equals to x plus one. Agree? Arbab, इस लाइन की क्या इक्वेशन होगी? What is the equation of this line?
ये सर है y is equals to one point five.
Very good, जबरदस्त। Y is equals to 1.5। अब r इससे ऊपर है ना, तो क्या मैं कह सकता हूं कि that y is greater than और equals to 1.5?
जी।
Can I say that?
Yes.
Okay, एक इनइक्वालिटी मिल गई, अब बाकी की दो निकालनी है, ठीक है। ओके, उन्होंने कहा है कि फाइंड अदर थ्री इनइक्वालिटीज, तो हम लोग इस लाइन को नहीं इस्तेमाल कर सकते, ठीक है। तो अब हम दूसरी लाइन देखते हैं कि दूसरी लाइन हमारी कौन सी है। जरा दूसरी लाइन देखें जरा यहाँ पर। दूसरी लाइन हमें ये नजर आ रही है, ये वाली लाइन है। और अब इस लाइन की इक्वेशन निकालने के लिए हमें देखना है, क्योंकि इक्वेशन ऑफ the line क्या होती है हमारे पास Arbab? What is the equation of line?
Y is equals to mx plus c.
Okay, c क्या है इस लाइन का? वाई इंटरसेप्ट क्या है इस लाइन का?
वो है टू।
नहीं यार, ओरिजिन से पास हो रही है, जीरो है,
जी सर।
तो y is equal to m x हो गया, मतलब प्लस जीरो लिखने की क्या जरूरत है। एग्री?
हम्म।
हमें सिर्फ इस लाइन का ग्रेडियंट निकालना है, हमें इस लाइन की इक्वेशन मिल जाएगी। एग्री?
जी।
तो ग्रेडियंट निकालने के लिए ऐसा करते हैं कि हम लोग यहाँ पे इस तरह एक लाइन ड्रैग करते हैं, ये राइट एंगल ट्रायंगल बन गया कि नहीं? बन गया कि नहीं?
जी सर।
सो ग्रेडियंट होता है m is equal to rise by run. As we can see that this line is in inclining pattern, तो gradient must be positive. Agree? Yes और no? And gradient is always rise by run, so this whole red line is a rise, so 0 to 3, 3 है rise, and from that point to that point is a run, so it's 4, so plus 3 by 4. Get it Arbab?
Ji sir.
So इस लाइन की इक्वेशन हो गई y is equals to 3 by 4 x. समझ आ गई आपको?
इसको हम डेसिमल में देख सकते हैं।
ना ना, लिखने की जरूरत ही नहीं है, पर 3 बाय 4 लिखो ना, पेपर में ये करने की क्या जरूरत है।
हम्म।
अब आप ये मुझे बताओ कि इस लाइन की इक्वेशन, अब ये आर इस लाइन से ऊपर है कि नीचे है?
और नीचे है। ऊपर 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 है।
आर इस लाइन से ऊपर है, ऊपर है, तो ये ऑलरेडी स्ट्रेट लाइन लगी है, तो ये होगा y is greater than और equals to three by four x. समझ आ गई?
समझ आ गई बेटा?
जी जी।
अच्छा अब तीसरी इनइक्वालिटी की बात आ रही है और तीसरी इनइक्वालिटी आपको डॉटेड लाइन नज़र आ रही है?
यस सर
ओके जी डॉटेड लाइन नज़र आ रही है, चले जी। ओके तो y is equal to m x plus c okay इस इसकी लाइन की इक्वेशन निकाल रहे हैं हम। ओके c की वैल्यू क्या नज़र आ रही है अरबाब? Y axis पे लाइन कहाँ से क्रॉस कर रही है?
थ्री से।
वेरी गुड ये नज़र आ गया जी आपको आपकी इक्वेशन ऑफ़ the line में y is equal to m x plus three आ चुका है। M निकालना है अब हमें इस लाइन का, ठीक है? M is the slope of the line अब ओके ये बताएँ कि इस लाइन का ग्रेडियंट पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा?
Negative
Very good line declining pattern के ऊपर है और राइज बाय रन देखना है तो यहाँ पर एक ऑलरेडी राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है फ़र्स्ट टू एंड तो राइज कितना है इस लाइन का?
थ्री
वेरी गुड और रन कितना है आपको नज़र आ रहा है इस लाइन का?
रन कौन सा
ये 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 पूरा रन है ना इसका सिक्स फुल देखो ट्रायंगल बन रहा है राइट एंगल ट्रायंगल ये डॉटेड वाला ले लो तो।
सिक्स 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 जी जी।
सो थ्री बाई सिक्स का मतलब है m is equal to minus one by two ठीक है?
हम्म।
So now the equation of the line is y is equals to minus one by two x और c की वैल्यू आई थी प्लस थ्री ये इक्वेशन ऑफ़ द लाइन आ गई मारो is it clear बेटा ये क्वेश्चंस कैम्ब्रिज के हैं अच्छा ये पास पेपर क्वेश्चंस हैं। तो y is equals to negative one by two x अभी डॉटेड लाइन है मारो। तो ये r इससे नीचे है कि ऊपर है? अरबाब आप बता दें क्योंकि वो चैट पे जवाब देती है स्लो देती है थोड़ा सा।
जी सर।
ये r इस लाइन से नीचे है कि ऊपर है?
One by two x plus three ये ऊपर नीचे है।
नीचे है ना तो हम लोग इसके लिए ये वाली इनइक्वालिटी लगाएँगे।
जी।
एग्री लाइन नहीं लगानी इसके नीचे क्योंकि डॉटेड लाइन लगी हुई है।
यस सर
Minus one by two x और प्लस थ्री कह रहे? इजी हो गया बेटा?
जी सर
समझ आ गई है कि नहीं? समझ आ गई बेटा?
yes sir
ओके जी लास्ट क्वेश्चन अच्छा find the three inequality that define the region R find the find the three अच्छा ये दोबारा इन्होंने यहाँ पे लिखा है, दोबारा हमें यहाँ पे लिखना है, ठीक है? सो ये अभी हम लोग करते हैं बैक क्योंकि बस अभी ऑलरेडी ये काफ़ी सारे क्वेश्चंस हो चुके हैं इसके ऊपर। अच्छा नहीं, ये क्वेश्चन सेवन नीचे था, एक मिनट अच्छा। ओके जी, ये क्वेश्चन नंबर सेवन है और इसके पार्ट्स हैं, वो कहते हैं तीन इनइक्वालिटियाँ बताओ। तो पहली इनइक्वालिटी आप तीनों स्ट्रेट लाइनें लगी हैं तो अरबाब पहली इनइक्वालिटी आप बताएँ।
y is equal to five
Y ये तो इक्वेशन ऑफ़ लाइन होगी ना y is equal to five inequality क्या होगी? चल बता भी दे यार।
plus x is equal to two
X is equal to two ये इस लाइन की इक्वेशन हो गई।
ये
इनइक्वालिटियाँ बताओ ना।
ये क्वालिटी कौन सी हुई थी?
अफरीन है भाई। लेस देन है ग्रेटर है क्या है?
अच्छा वो ये वो लेस देन फाइव है।
Y is less than five है कि less than equals to five है?
Y less than equals to five.
क्योंकि स्ट्रेट लाइन लगी है। फिर क्या है दूसरी क्या है?
और two is greater than greater than equals to five. नहीं sorry two
Greater than equals to two. Okay तीसरी इनइक्वालिटी निकालनी है राइट?
लेस देन टेन और is equals to ten.
अभी सब्र करो तीसरी इनइक्वालिटी कैसे तुम्हें पता लग गई है? स्ट्रेट टिल्ट लाइन है ये ठीक है? ओके सो इस लाइन की इक्वेशन पहले निकालनी है। इक्वेशन ऑफ द लाइन क्या होती है?
M x plus c y equals to m x plus c.
okay इस लाइन का सी क्या है?
C है ज़ीरो।
ओके तो y is equal to m x हो जाएगा। अब इसका m निकालना है ना तो ये बताओ कि इस लाइन का ग्रेडियंट पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा?
हम्म। पॉजिटिव होगा।
वेरी गुड। राइज कितना है इस लाइन का? ये राइज है।
राइज है टू।
नहीं यार ये कितनी ऊँची लाइन है ये राइज देख रहे हो?
अच्छा सिक्स है सिक्स है।
राइज जो है इस लाइन का है वो है सिक्स और रन कितना है?
सिक्स। रन है बारह।
वेरी गुड तो six by twelve is one by two one by two yes और नो?
Yes sir.
तो इसका मतलब है equation of the line is one by two x. अब बताओ तीसरी इनइक्वालिटी।
तीसरी होगी।
बस ये इनइक्वालिटी तो कुछ इसी तरह से ही होगी लेकिन इसके दरमियान दरमियान में कौन सा साइन लगाऊँ?
हम्म। प्लस सी नहीं वो लगा है नहीं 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 वो लगा है is equal less than more than sorry.
ओहो हाँ मोर देन तो ग्रेटर देन और equals to one by two क्योंकि all of three are what they are what
More than one by two. hmm.
they are what
हम्म, क्या चीज?
they are straight lines that is the reason ये इनइक्वालिटीज लगी हैं।
Straight line.
जी मारूफ समझ आ गई बेटा आपको? मारूफ समझ आ गई बेटा? चैट में जल्दी से बताओ। हरी अप कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो। ठीक है चलें जी इसके बाद एक क्वेश्चन इसका एक और पार्ट लिखा हुआ है एक और पार्ट लिखा है वो देख लें। ओके बेटा कहता है find the point x y with integer coordinates inside the region R such that 3x plus five y is equals to 35। अच्छा जरा 3x plus five y is equals to 35 तो ये इक्वेशन हम इधर लिख लेते हैं क्योंकि ये पेज पीछे ले जाना मुश्किल है। तो 3x plus five y is equals to 35। अच्छा इसके अंदर कौन से ऐसे कोऑर्डिनेट्स हैं रीजन are के अंदर कि x की जगह पे वो नंबर डालें और y की जगह पे वो नंबर डालें तो 35 आ जाए। जरा चेक करते हैं। There are few coordinates inside और हम लोग लाइन के ऊपर के कोऑर्डिनेट्स भी ले सकते हैं। सो, हमारे पास बहुत सारे कोऑर्डिनेट्स हैं रीजन are के अंदर। अच्छा वो इनसाइड है तो ये जरा चेक करते हैं ये कोऑर्डिनेट्स होंगे ठीक है इनसाइड।
इनमें से कोई एक ऐसा कोऑर्डिनेट है जो कि हमने यहाँ पे डालना है। सो, अब ज़रा चेक करते हैं क्या हम लोग क्या कर सकते हैं। देखें एक आ रहा है हमारे पास, एक एक को एक एक को सर्कल करके चेक करेंगे। आ, ये कोऑर्डिनेट ज़रा चेक करें। ओके, ये x is five and y is three, ज़रा चेक करते हैं। Three five are fifteen plus five three are fifteen, no it's wrong, ये नहीं हो सकता। ये चेक करें ज़रा, x की जगह पे फोर एंड y की जगह पे three, so three four are twelve plus five, five three are what fifteen, so twenty seven, ये भी नहीं होता। और कोई बताएं जी। X is five and y is four, ये चेक करते हैं। X is five and y is four, ये वाला कोऑर्डिनेट नजर आ रहा है सबको जो मैं सर्कल करता जा रहा हूँ वन बाय वन।
जी सर।
यहाँ पे कोऑर्डिनेट आपको समझ आती है ना कि ये नीचे x five है और यहाँ पर x four है, ये समझ आ रही है जो मैं कर रहा हूँ?
जी जी।
तो मैं जरा पुट करके देखता हूँ, थ्री एक्स की जगह पर फाइव डालना है प्लस वाई की जगह पर फोर, देखिए क्या थर्टी फाइव आ रहा है, three five are fifteen plus twenty, yes thirty five आ गया। Get it get it? So ये ये क्या था? ये ये था कि इसके अंदर इन्होंने क्वेश्चन ऐसे बनाया था, दो नंबर का क्वेश्चन था कि find the point x y, एक ऐसा कोऑर्डिनेट इस रीजन are के अंदर मौजूद है जिसमें एक्स और वाई की वैल्यू आप पुट करेंगे तो आंसर थर्टी फाइव आ जाएगा। तो हमने डिफरेंट ट्राई करने थे, ठीक है। तो हमने एक्स को फाइव पुट किया था और वाई को फोर, ठीक है जी। Is it clear? Okay जी, अब मैं चल रहा हूँ थोड़ा सा क्योंकि इसका पेपर है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, सॉरी ट्रायंगल्स में, so kindly pay attention. Sine rule and cosine rule. Sine rule, okay, sine rule is a rule which is used and it is a ratio between angles and a side. So we use two sides and two angles in this. तो ये होता क्या है जरा समझ डालने थोड़ा सा, इसको रटा नहीं मारना, खाली सीखना है। अच्छा, रटा वटा नहीं लगाने की जरूरत। इसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, वो भी देख सकती हैं। ये होता है sine A divide by A is equal to sine B divide by B is equal to sine C divide by C. आप इसको ऐसे भी लिख सकती हैं, अगर साइड अननोन हो और आप साइन रूल इस्तेमाल कर रही हो तो आपने ऐसे लिखना है A divide by sine A, हमेशा न्यूमरेटर में अननोन लिखते हैं, ठीक है बेटा, divide by sine B is equal to C divide by sine C, ठीक है जी। मैं एक ट्रायंगल आपके सामने बना रहा हूँ, और जरूरी नहीं कि ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल हो या नॉट, ये नॉट राइट एंगल ट्रायंगल्स में आसानी से इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि that this is 84 and that is 10 and I need to find out this and the length of this side is 6, और मुझे ये फाइंड आउट करना है x को।
So Marokh, as you can see that the triangle is not a right angle triangle. We don't have any perpendicular, we don't have any hypotenuse, we don't have any base. तो हम इसमें रेशो लेते होते हैं। सो, आपको नजर आ रहा है कि आपके पास साइन रूल में दो साइड्स और दो एंगल्स होती हैं। सो, अगर फॉर एग्जांपल ये ये नजर आ रहा हो कि ये sine x divide by six and sine eighty four divide by ten करें तो ये पॉसिबल है साइन रूल के जरिए। सो, हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि sine x divide by six is equal to sine eighty four divide by ten. अब सब्जेक्ट मेकिंग करनी है, सिक्स यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वो नेक्स्ट स्टेप में जाके मल्टीप्लाई होगा। तो sine x is equal to sine eighty four divide by ten times six. अभी भी कैलकुलेटर में पुटिंग नहीं करनी क्योंकि पी टू का क्वेश्चन है, तो साइन को इधर लाएंगे तो साइन इनवर्स होगा, तो ये हो जाएगा साइन इनवर्स ब्रैकेट और ये ऊपर वाला पूरा स्टेप दोबारा नीचे लिखना है, sine eighty four divide by ten multiply by six. फिर साइंटिफिक कैलकुलेटर में आपने इसको एज it is put करना है ताकि आपको इसका करेक्ट आंसर मिल जाए। सो ये देखें जी, साइंटिफिक कैलकुलेटर में पुटिंग के लिए आपको चाहिए साइन इनवर्स, तो शिफ्ट दबा के साइन का बटन दबाएं तो साइन इनवर्स आ गया। फिर आपको चाहिए फ्रैक्शन, तो ऊपर हो रहा है साइन 84, ब्रैकेट बंद कर दें, मल्टीप्लाई कर दें इसको सिक्स के साथ और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई हो रहा है टेन और कर दें ब्रैकेट को क्लोज। इक्वल दबा दें तो आंसर आ गया जी x is equals to thirty six point six. तो वन डेसिमल प्लेस तक ये आंसर देना होता है एंगल के ऊपर। मारो समझ आ गई बेटा? ठीक है this okay. जो भी अननोन आप इसके जरिए कोई साइड भी निकाल सकती हैं, ठीक है ओके। सो फिर इसके ऊपर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, फिर कल की क्लास में आप मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकती हैं कि अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो तो you can come to me, okay. फिर then we have a cosine rule. Cosine rule is also a rule and it has it has three sides. इसके अंदर तीन साइड्स होती हैं और ओनली वन एंगल, ठीक है। तो अगर आपके पास इन फोर वेरिएबल्स में से कोई भी तीन अवेलेबल हैं तो आप चौथा निकाल सकती हैं इजीली। तो इसको बनाने का तरीका ये है कि ये ए है, ये बी है, ये सी है। Side opposite to angle C small c, that small a and that small b. अगर आप ए के लिए ये बना रही हैं स्मॉल ए के लिए तो ये होगा ए स्क्वायर, और ए स्क्वायर के ऑपोजिट जो एंगल है वो ये है, तो it is cos A, तो वो आप यहाँ पे लिखते हैं cos A. So then b square plus c square minus two into b into c, ये मल्टीप्लाई हो रहा है कॉस ए के साथ, यानी। और अगर आपने बी के लिए बनाना है तो आपने लिखना है बी स्क्वायर, और बी के सामने होगा कॉस बी, तो आपने यहाँ पे लिखना है कॉस बी, और यहाँ पर आप शुरू हो जाएंगी a square plus c square minus two into a into c.
अगर आप सी के लिए बना रही हैं तो आप लिख सकती हैं c square is equals to a square plus b square minus two into a into b into cos of c. बस ये आपको बनाना आना चाहिए, क्योंकि आप इस, इसमें से सिक्स फॉर्मूलाज बना सकती हैं। मैंने ए बी सी बना दिया, आप कॉस ए को भी सब्जेक्ट कर सकती हैं, कॉस बी को भी, कॉस सी को भी, गेट it? और ये सब्जेक्ट मेकिंग के जरिए आप इस इक्वेशन को बनाएंगे। इसको यूज कहाँ करते हैं, इसके लिए आप ऐसा करें कि कोसिन रूल वाली मेरी वीडियो देखें राइट आफ्टर this lesson, और अगर आपको समझ आए तो ठीक, अगर आपको समझ ना आए तो आप मुझे कल बताएं ताकि मैं फिर आपको Past Paper Question, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस नहीं है, आपने ऑलरेडी ये लेसन पढ़ा हुआ है मेरे से, तो आप ये प्रैक्टिस करें and then tell me tomorrow, और फिर मैं उसके ऊपर जो है ना आपको मैं कल जो है ना इंशाअल्लाह ताला फिर मैं पूरा प्रॉपर गाइड करता हूँ, ठीक है? गेट it बेटा?